सियासत देश में चाहे जिस चाल से चलती हो, लेकिन Bihar में वो बड़ी तेज़ी से चलती है और सियासी चाल को परखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। कब क्या हो जाए ये कहना मुश्किल होगा। क्षण भर में यहाँ दोस्त और दुश्मन बदलते हैं। Bihar राजनीतिक रूप से देश की मिजाज को सेट करता है और इस मिजाज को सेट करने में ही Bihar को महारत हासिल है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Bihar राजनीतिक रूप से सबसे परिपक्व राज्य के रूप में देखा जाता है और यहाँ कहा जाता है राजनीति हर चौक चौराहे और चाय पान की दुकान पर होती है, लेकिन सियासत राजनीतिक दलों में भी खूब होती है। जैसा कि आपने देखा होगा पिछले काफ़ी समय से जदयू के भीतर चल रहा था हंगामा और इस हंगामे को हमने आपको बताया था कि कई खेमे में पार्टी बट गई है। इसको रोकने के लिए कई तरह की के प्रयास किए जा रहे थे और हवा भी दी जा रही थी। इन सारी बातों को लेकर के अब जदयू के भीतर जो एक नया बात सामने आया है, उसमें आपने देखा होगा कि आज से दो साल पहले पार्टी में लाए गए उपेंद्र कुशवाहा अब पार्टी से बाहर हैं। इससे पहले आरसीपी सिंह पार्टी से बाहर हुए थे और तोहमत लगा था उपेंद्र कुशवाहा पर। इस बार अशोक चौधरी और ललन सिंह कटघरे में हैं। इन सारी बातों को लेकर के अब उपेंद्र कुशवाहा के बाहर जाने के बाद पार्टी कैसे चलेगी और पार्टी में कौन किस तरह से अपना स्थान ग्रहण करेगा, ये आपाधापी मची हुई थी कि अशोक चौधरी और ललन सिंह ने लगभग सब कुछ तय कर लिया है। नीतीश कुमार अभी कुछ बोले उससे पहले ही पार्टी में उपेंद्र कुशवाहा का उत्तराधिकारी कौन होगा वो लगभग फाइनल हो चुका है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जदयू को लवकुश की पार्टी कहा जाता है और इसे बदलने के लिए अब एक नए तरीके से सब कुछ किया जा रहा है। लवकुश के साथ साथ अब इस पार्टी को कहीं ना कहीं सब सर्वधर्म या कहा जाए कि सभी की पार्टी बनाने, ए टू जेड की बनाने की कवायद में ललन सिंह आगे बढ़ गए हैं। पार्टी के अध्यक्ष ललन सिंह हैं और वहीं उपेंद्र कुशवाहा के जाने के पहले से ही अशोक चौधरी को पार्टी में एक वरिष्ठ नेता का स्थान मिला हुआ है और पार्टी के अहम फैसलों में उनकी भूमिका बड़ी होती है। इन सारी बातों को लेकर के एक कार्यक्रम जो कि झारखंड में आयोजित किया गया था और झारखंड के इस कार्यक्रम में उपेंद्र कुशवाहा के जाते ही उनका विकल्प भी नजर आया। आपको बता दें कि ये चल रहा था कि आखिर उपेंद्र कुशवाहा की जगह कौन लेगा। इस बात को लेकर के कई तरह की बातें कही जा रही थी, लेकिन ललन सिंह ने और अशोक चौधरी ने मिलकर के उपेंद्र कुशवाहा का विकल्प फाइनल कर दिया है। कौन उनका उत्तराधिकारी होगा ये बातें तय कर ली गई है और ये झारखंड में दिखा।
आपको बता दें कि झारखंड के प्रभारी हैं अशोक चौधरी और इसी दौरान कार्यक्रम के बीच उनसे कई सवाल पूछे गए थे। ललन सिंह भी वहां मौजूद थे। ललन सिंह ने सभी बातों को रखते हुए जो पार्टी से जुड़ी हुई बातें थी और झारखंड के अलावे अन्य बातों को अशोक चौधरी बताएंगे ये कह करके उन, उन्होंने अपनी बात समाप्त की। लेकिन इसके पहले जो उनकी टीम के हिस्सा थे उनको देख करके ऐसा लगा कि ललन सिंह के को मिल गया है उपेंद्र कुशवाहा का विकल्प। जयंत राज उस बैठक में शामिल थे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल थे और जयंत राज Bihar सरकार में मंत्री हैं, कुशवाहा समाज से आते हैं। हमने आपको तस्वीरें कई दिखाई थी, उस, उसके अनुसार कहा यह जा रहा था कि आखिर विकल्प कौन बनेगा। तो विकल्प की होड़ में बहुत सारे नेता खड़े थे, उमेश कुशवाहा भी खड़े थे, लेकिन जयंत राज को आगे करके ललन सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि उपेंद्र कुशवाहा के विकल्प के रूप में अब कुशवाहा समाज के नए नेता जयंत राज होंगे और जयंत राज को आगे करके ललन सिंह ने एक बड़ा दाव खेला है। युवा हैं और लंबे समय तक राजनीति करनी है उन्हें। इसके साथ साथ Bihar सरकार में मंत्री भी हैं और सॉफ्ट स्पोकन भी हैं। ऐसी स्थिति में एक बात तो तय मान के चलिए कि ललन सिंह दाव उल्टा नहीं चलते हैं, बल्कि उनकी होम्योपैथिक दवा जो है वो बहुत ही कारगर और फायदेमंद होती है। जदयू के सेहत के लिए कहा जा रहा है कि ललन सिंह लगातार इस फैसले पर टिके रहते हैं और जो फैसला वो लेते हैं उसके दूरगामी परिणाम होते हैं। देखना दिलचस्प होगा कि जयंत राज किस तरह से पार्टी को मजबूत करते हैं और उपेंद्र कुशवाहा के विकल्प के रूप में उनकी क्या भूमिका रहती है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। हमारी नज़र Bihar में होने वाली हर छोटी बड़ी घटना पर है, आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।